आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Boils, जिसे कि Abscess भी कहते हैं और आम भाषा में इसे फोड़ा बोला जाता है। तो हम जानेंगे कि homeopathy में इसकी कौन सी मेडिसिन है जिसकी हेल्प से आप इसे ठीक कर सकते हैं। देखिए, homeopathy medicine जब भी काम करती है जब उसे Symptom wise आप लेते हैं। तो हम कोशिश करते हैं कि आपको Symptom wise सभी मेडिसिन बता पाएँ और जिस मेडिसिन से आपके सिम्टम मैच होते हैं आपको वही मेडिसिन लेनी है। और सबसे बड़ी बात होती है यहाँ पे पोटेंसी, आपको उसकी पोटेंसी का सही चुनाव करना है तभी आपको वो मेडिसिन काम करती है। तो हम बात कर लेते हैं कि इसके लिए कौन-कौन सी मेडिसिन है। तो देखिए, Boils के लिए पहली मेडिसिन है बेलाडोना 30। तो इसका सिम्टम क्या है? In acute abscess blood boils, यानी कि यदि आपको जल्द ही फोड़ा हुआ हो और उसमें ब्लड भरा हुआ हो, यानी कि अभी उसमें पस ना बना हो, केवल उसमें ब्लड भरा हो, तो आपको बेलाडोना 30 मेडिसिन ले लेनी है। इसके बाद सेकंड मेडिसिन है मर्क्यूरियस सोल। तो ये मेडिसिन किन पेशेंट को लेनी है? तो देखिए, इसके सिम्टम है रैपिड फॉर्मेशन ऑफ पस, यानी कि पस बहुत जल्दी बन रहा हो, useful for glandular abscess, abscess glandular हो विथ थ्रोबिंग पेन और उसमें काफ़ी दर्द हो, तो आपको मर्क्यूरियस सोल की 30 पोटेंसी लेनी है और इसके साथ में आप बेलाडोना मेडिसिन भी ले सकते हैं। इसके बाद है थर्ड मेडिसिन हेपर सल्फ। तो इसका सिम्टम है बिगिनिंग ऑफ सपुरेशन, यानी कि यदि उसमें पस बनना स्टार्ट हुआ हो तो आपको हिपर सल्फ की 30 मेडिसिन लेनी है। इसके बाद मेडिसिन है कैमोमिला 30। इसका सिम्टम है when Hepar sulph fails and the pain is unbearable, यानी कि यदि आप हिपर सल्फ मेडिसिन ले चुके हों, उससे आपको फ़ायदा ना हुआ हो और आपका पेन असहनीय हो, यानी कि आपसे दर्द बिल्कुल बर्दाश्त ना हो रहा हो, तो आपको कैमोमिला की 30 पोटेंसी में मेडिसिन लेनी है। इसके बाद है हिपर सल्फ थ्री एक्स। तो ये मेडिसिन किन पेशेंट को लेनी है? टू हास्टन सपोरेशन, यानी कि आप चाहते हैं कि आपका फोड़ा पूरी तरह से पक के ठीक हो जाए तो आपको हिपर सल्फ मेडिसिन की थ्री एक्स पोटेंसी में लेनी है। एंड इसके बाद है आर्निका 200 मेडिसिन। इसका सिम्टम है स्मॉल पेनफुल सोर Boils, यानी कि जो इसके फोड़े होते हैं बहुत छोटे होते हैं और उनमें दर्द होता है, जिन्हें कि समर Boils भी कहते हैं, क्योंकि ये अक्सर गर्मियों में पाया जाता है। तो ऐसी कंडीशन में आपको आर्निका 200 मेडिसिन लेनी है। देन इसके बाद है सिलिसिया सिक्स एक्स मेडिसिन। इसका सिम्टम है suppuration continues and boils does not heal, patient feel better in dry and warm weather, यानी कि उसका पस बढ़ता जा रहा हो और वो बॉयल बिल्कुल भी ठीक ना हो रहा हो और पेशेंट को गर्म मौसम में आराम मिलता हो, तो ऐसे पेशेंट को सिलिसिया सिक्स एक्स मेडिसिन लेनी है। एंड लास्ट मेडिसिन है फ्लोरिक एसिड 30। तो इस मेडिसिन को सिलिशिया मेडिसिन के बाद में दिया जाता है फोड़े को सुखाने के लिए। तो यहाँ पे हमने बात करी है Boils की कुछ मेडिसिन की जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है बॉयल को ठीक करने के लिए। तो आपको देखना है कि आपके सिम्टम किस मेडिसिन से मैच होते हैं। जिस मेडिसिन से आपके सिम्टम मैच होते हैं आपको वही मेडिसिन लेनी है, क्योंकि केवल वही मेडिसिन आपको ठीक कर सकती है। तो यहाँ पे हमने Boils की सभी मेडिसिन देख ली हैं जो कि अक्सर पेशेंट को दी जाती है। धन्यवाद।